आज इस वीडियो में मैं एक ऐसे college के बारे में आपको बताने वाला हूँ जहां से अगर आप CMS ED course करते हैं तो live में आपको कोई भी problems नहीं होने वाली है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उस college के बारे में कब से ये college CMS ED के course करा रहा है और कितने सारे students यहां से pass out होकर निकल चुके हैं और साथी साथ बताऊंगा कि CMS AD course अगर आप यहां से करते हैं तो यहां से आपको क्या-क्या certificate मिलने वाले हैं और साथी साथ बताऊंगा कुछ ऐसी छूट के बारे में जो इंस्टिटूट के तरफ से कुछ बच्चों को दी जाती है तो वीडियो में बने रही है एंड तक वीडियो को बिल्कुल भी skip नहीं करना है तो चली दोस्तो देर न करते हूं वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो मैं हूँ हाशिम खान और बरफिर से अपने यडियो अप चैनल में आपका बहुत बहुत श्वागत करता हूं दोस्तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे इस चैनल पर आपको CMS ED से जुड़ी सभी अबेट मिलती रहती है तो इसलिए बहुत सारे स्टुड़ेंट्स जो CMS ED कोर्स करना चाहते हैं या कुछ स्टुड़ेंट्स ने कुछ ऐसे कॉलेजों में एड्मिशन ले लिया था जहां पर उनको बहुत ज़दा परिशानी होने लगी थी तो बहुत सारे लोगों ने हमारे वीडियो पर कमेट करने शुरू किये और सबसे ज़्यादा जो कमेट आए हैं वो आए हैं कि सर आप कोई मेडिकल कॉलेज के बारे में जान करें दीजिए जहां से हमें फ्यूचर में कोई भी परिशानी ना हो हम जान लेते हैं MS Group of Institute के बारे में दोस्तों ये लगनो में मौझूद है और 1998 से ये रनिंग में है और यहां से बहुत सारे इस्टुडेंट्स मेडिकल कोर्स करके निकल चुके हैं और अगर बात की जाए तो ओल ओवर इंडिया से यहां इस्टुडेंट आते हैं और मेडिकल कोर्स जो डिपलोमा कोर्स होते हैं वो यहां से करते हैं और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा CMS AD कोर्स के बारे में क्योंकि सबसे ज़्यादा जो कमेंट आए हैं वो आए हैं कि सब CMS AD अगर हम करते हैं तो कहां से करें और MS Group से अगर हम करते हैं तो कैसा रहेगा MS Group of Institute तो 2003 से CMS AD Course करा रहा है अब लगा सकते हैं कि 20 वर्सों से ये College CMS AD Course करा रहा है तो कितने सारे Students यहां से Pass Out होका निकल चुके होंगे तो इस जगह से अगर आप CMS AD Course करते हैं तो आपको टेंसल लेने की कोई भी जरूरत नहीं है काफी सारे Students जो CMS AD Course कर रहे होते हैं उनके मन में हमेशा यही दुविदा रहती है कि काश ऐसा नहों कि बाद में हमें कोई प्रॉबलन्स हो तो अगर आप CMS AD Course करना चाहते हैं MS Group of Institute लगनों से बेजिशक होकर कर सकते हैं 2003 से लेकर आज तक लगबग 2000 से भी प्लस Students यहां से पास आउट होकर निकल चुके हैं जो कि CMS AD कर चुके हैं तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जब 20 वर्सों से यह Institute CMS AD Course करा रहा है तो यहां पर कोई Problems आपको आने वाली नहीं है तो जो लोग नहीं हैं CMS AD Course के बारे में जानना चाहते थे और अभी CMS AD Course के बारे में उन्हें ज़्यादा जानकारी नहीं है तो उन लोगों के लिए थोड़ी सी जानकारी में आपको बता दूँ कि CMS AD Paramedical Course है इस Course को करने के बाद आप किसी भी Grammete छेतर में रूरल एरिया में या पर किसी होस्पिटल में प्रैक्टिस भी कर सकते हैं जॉब कर सकते हैं या पर अपनी ओन स्वास्त केंदर भी खोल सकते हैं जो कि पराथ में कुप चार केंदर होता है और दो साल का ये कोर्स होता है जिसमें 18 महीने की theoretical class लगती है और 6 महीने की जो होती है intercept training होती है तो टोटल मिलाकर ये दो वर्स का कोर्स होता है अगर इसकी fees की बात करें तो MS ग्रूप में इसकी fees जाती है परियर की 25,000 रुपे यानि कि दो साल का कोर्स है तो आपकी जो टोटल फीस होई वही 50,000 रुपे लेकिन इसमें 1000 रुपे आपको registration के लिए pay करने होते हैं तो 51,000 रुपे में ये final course हो जाता है अगर बात करें जो students दूर के होते हैं जाने की बहुत जादा दूर से या दूसरे राज्यों से होते हैं तो उनको वहाँ पर रुपकर पढ़ाई करने की जरुत परती है तो ऐसे में अगर आप यहाँ पर रहकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर hostel की व्यवस्ता भी मिल जाती है जिसमें आपको 4500 रुपे पर मंद का चार्ज देना होता है जिसमें आपको रहना और खाना 4500 रुपे में मिल जाता है तो और इसके अलावा अगर बात करें छोट की तो जो BCK स्टुटेंट होते हैं उनको 5% कॉलेज के तरफ से छोट मिलती है और जो SCK स्टुटेंट होते हैं उनको 10% की छोट मिलती है इंस्टुट की तरफ से अगर बात करें कि हमें इस कोर्स को करने के बाद ये संस्था क्या-क्या सर्टिफिकेट देने वाली होती है तो दोस्तों ये सबसे पहले तो आपको एक Registration Certificate देती है CMS ED का Diploma Certificate देती है और देती है आपको NOC इस NOC के लिए जो स्टुटेंट CMS ED कर चुके हैं अधर संस्थाओं से वो क्या करते हैं कि चकर काटते हैं CMO Office के कि हमें NOC नहीं मिल रही है NOC के बेगर practice करेंगे तो हम जेल में जाना पड़ सकता है हमें तो यहाँ पर आपको इस चीज़ से भी चिंता करने की ज़रोद नहीं है क्योंकि CMS ED course अगर आप MS Group से करते हैं तो आपको NOC जो होती है वो संस्थाओं देती है यानि कि आपका जो काम है वो आदल संस्था कराकर देती है जब आपको संस्थाओं के द्वारा NOC मिलेगी तो आपको practice करने में कोई भी परिशानी नहीं होने वाली है इसके अलावा जो आपको मिलती है medicine की list मिलती है आपको intercept का letter मिलता है और इसी के साथ साथ प्रेम कोट का जैज्जमेंट का जो order होता है वो मिलता है पूरी file आपको मिलती है और जब भी आप कहीं पर अपना खुदगा किलिने उपन करते हैं तो आपको ये file अपने साथ रखनी है कभी भी कोई भी अधिकाली आपके यहां पर आता है तो आपको उससे प्यार से बात करनी है और अपनी NOC दिखानी है अपनी certificate दिखाने है और अगर फिर भी बात नहीं बनती है तो अपनी संस्था के किसी व्यक्ति से आप उसकी बात करा सकते हैं तो इसमें आपको कोई भी परिशानी नहीं होने वाली है और रही बात internship की तो आप सभी जानते हैं कि एक paramedical course है और इसमें training की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है तो अगर तो मैं आपको बता दूँ कि MS Group of Institute का अपना खुद का charitable एक hospital है वहाँ पर internship भी हो सकती है और भी किसी hospital में आप internship कर सकते हैं तो इस institute में वो सारी सुविदाएं हैं जो एक students को चाहिए होती हैं इसलिए अगर आप CMSE ED course करना चाहते हैं तो screen पर और description में हमारा number है आप इस संस्था में admission लेना चाहते हैं तो इस number पर आप call करके अपना admission ले सकते हैं और कोई भी जानकरी अगर आप चाहते हैं तो इस number पर वर्टसप कर सकते हैं तुमाम जानकरी जो आप चाहते हैं आपके confusion को दूर किया जाएगा आपकी जानकरी आपको दी जाएगी जो भी आप चाहते हैं तो अगर आप CMSE ED course करना चाहते थे और आपके मन में बहुत सारी confusion और सवाल थे तो आशक करता हूँ कि इन सारी बातों को सुनकर आपके मन में जो confusion MS Group of Institute के लिए लेकर होगा वो दूर हो चुका होगा और अब आपका शक खतम हो गया होगा और आप बेजिजग होकर admission ले सकते हैं ये एक ऐसी संस्ता है जहां से आप बेजिजग होकर CMACD course कर सकते हैं आशक करता हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए काफे informative रही होगे कमेंट में हमें जरूर बताएं कि information आपको कैसी लगी तो चली दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में